हेलो फ्रेंड्स एक बार फिर से आपका स्वागत है स्मैल विट टेस्ट पर बरसात का मोसम है ऐसे में पकोड़े पकोड़ियों खाने का मजा ही कुछ और होता है इसलिए हम भी आपके लेकर आये हैं बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी अर्बी के पत्तो का नाश्ता आपने अ करते हैं गले में नहीं तो जो बड़े पत्ते होते हैं पके वे उनसे गले में रिटेशन हो जाती है और यहां पर हम सबसे पहले ले रहे हैं एक बावर में चार चमच चावल नॉर्मल हमारे घर की खाने वाली चमच होती है उससे मैंने चार चमच यहां पर चावल लिए है चार चमच यहां पर मैंने चनी की डाल ली है और दो चमच ली है हमने उरत की दाल धुली उरत और इन्हें सबको वाष करके हम भिगोके रख देंगे करीब 3.1 गंटे के लिए और जितने भी हमारे अर्बी की पत्ते ते उन्हें हमने अच्छे से वाश कर लिया है और इस तरह से उनका हम पीछे का जो मोडर बंठल है उसे हटा लेंगे नैफ की हल्प से यह व्हया सीजर की हेल्प से आपको सभी पतों कि ओल को क्लीन कर देना है चलिए हमने सभी पत्तों को clean कर लिया है और अब हम इन्हें बेलन की help से थोड़ा flat कर लेंगे हलके हाथ से हमें इस तरह चैन पर बेलन मारना है जिससे ही अच्छे से खोल जाए और असाने से हमारा नाश्ता तयार कर सकें चलिए दूसरी तरह हमने डाल जो फूलने के लिए रखी थी वो हमारी फूल गई है उसे हमने blender jar में डाल के एक smooth paste बना लिया है और अब यहाँ पे हम डाल रहे हैं एक medium size का आलू मैंने हाँ चौप करके डाला है एक harimish chop करके डाली है और तो चमच यहाँ पर हमने डाले है धनिया पत्ता उने हमने रफ्ली चौप कर लिया है और यहाँ पे हमने दो चमच भरके लिया है नेवू का रस और अब हम इन्हें सब को मिलाके एक smooth paste तयार कर लेंगे और हम इसे निकानने वाले हैं एक mixing bowl में उसके बाद यहाँ पर मिलाने वाले हैं थोड़े से मसाले एक चमच धनिया आधी चमच हल्दी और आधी चमच करीबी हमने यहां मिर्च ली है आधी चमच नमक लिया है एक चुथाई चमच करम मसाला और हमन और अब यहां पर हम डालने वाले हैं करीब दो चमच पानी चो मेरा mix जार में पेच था उसी मिन्ट करके मैंने इसमें पानी डाल दिया है और एक चमच भरके यहां पर मैं डालने वाली हूँ अमचुर पाउडर यह बहुत जरूरी है इसे जरूर डालिएगा और उसे भी ह हम यहां पर लेने वाले हैं हमारे अर्वी के पत्ते अर्वी के पत्तों पे हम इस तरह से हमारे बैटर को कोट कर देंगे अच्छे से सभी कोनों पे लगाते हुए हमें इसे अच्छे से कोट कर देना है एक बार इस तरह से अर्वी के पत्तों का नाश्टा बना के देखेग और हमने तीसरा पत्ता लिया है उसपे भी हम हमारा सारा पेस्ट, जो हमने चावरोण दाल का बेशन का बनाया है इस तरह से लेप लगा देंगी उसके उपर भी हम, हमें सभी कोनों का ध्यान रखते हुए सभी कोनों पे अच्छे से हमारे इस बैटर को पत्तो के उपर लगाना है उसके बाद यहाँ पे हम एक फोर्थ पत्ता ले रहे हैं और उसे हम रखने वाले हैं इन तीनों पत्तो के मिडल में जिससे की यह अच्छे से स्टिक हो जाएं और उस पे भी हम सारा जो हमारा बैटर है अच्छे से लगा देंगे आप देख सकते हैं हमने कितने अच्छे से इस बैटर को पत्तो के उपर कोट करा है चलिए हमने अच्छे से सारे बैटर को पत्तो पे कोट कर दिया है अब हम इसे करने वाले हैं फोल्ड हमें इसके एक रोल बनाना है उसके लिए हम इस तरह से पहले साइट में से इसे बंद करेंगे और उस पे भी एक बार इसे बैटर को लगा देंगे और दूसरी साइट पे भी हम इस तरह से रोल करके बैटर को लगा देंगे अब हमें नीचे की तरफ से इसे बंद करना है और उस पे भी हम एक बा हमारे स्पैटर को लगा देंगे जिससे की अच्छे से स्टिक होए रहे ये कुछ इस तरह से हमने हमारे स्पैटर को लगा दिया है अर्बी के पतोड़े खाना बहुत लोगों को पसंद होता है एक बार इस रेसिपी को भी ट्राय करिएगा ये नाश्ता भी बहुत टेस्टी चलिए हमने हमारे स्पैटरों को लगा दिया है और रौल करने के बाद एक बार इसे पलैट्वॉम पर इस तरह से रोल कर लेए गए और हम knife की help से इसके इस तरह से rolls cut कर लेंगे और उसके बाद इन्हें एक proper और अच्छी shape देने के लिए हम finger की help से इसे नीची एक तरफ press करेंगे और एक flower shape हमें हमारे नाश्टे को दे देनी है अर्भी के पत्तों को दे देनी है इससे क्या होगा हमारी जितनी भी layer है अर्भी के पत्तों की वो अच्छे से sick जाएंगी और बहुत अच्छी crispy हो जाएंगी और इस तरह से बनाने से हमें इन्हें steam करने की जुरुत भी नहीं पड़ती है इसकी एक एक layer अच्छे से sick जाती है चलिए एक तरफ हमने तेल गरम कर लिया था और अब हम इन्हें medium flame पे सभी को तेल में छोड़ देंगे और medium flame पे हम इन्हें golden brown होने तक अच्छे से fry करना है नीची की side से जबिए sick जाएंगे और तला छोड़ देंगे उसके बाद हम इन्हें पलट देंगे और पलट पलट कर हमें इन्हें golden brown होने तक fry करना है जब आपको लगे कि है ना ये color change करना start कर रहे हैं तो 2 second के लिए gas को तेज कर दिजेगा और तेज flame पे इन्हें fry कर येगा उसके बाद हम इन्हें एक serving plate में निकाल लेंगे और serving plate में निकालने के बाद इन्हें garnish कर रही हूँ मैं हरी चटनी से ये मेरी normal पुदीना और धनी की चटनी है जैसे हम घर में बनाते हैं उसे हमने से garnish कर दिया है और इस पर डाल रहे हैं हम थोड़ा सा चाट मसाला और हमारा नाश्टा serving के लिए तयार है Thank you